हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika newspaper Jaipur edition 22 October। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ अंत तक, there is lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। यहाँ पे बात की जा रही है शुद्ध के लिए युद्ध, ये अभियान चालू किया जा रहा है Rajasthan के अंदर 26 अक्टूबर से। इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। तो यहाँ पर क्या बात की जा रही है कि जो मिलावट की सूचना देने वाला व्यक्ति है उसको इक्यावन हज़ार रुपये का इनाम दिया जाएगा। तो ये Rajasthan गवर्नमेंट ये प्लान स्टार्ट कर रही है। ये अभियान का नाम याद रखिएगा, 26 अक्टूबर से स्टार्ट किया जा रहा है शुद्ध के लिए युद्ध अभियान। तो यहाँ पे इक्यावन हज़ार का इनाम दिया जाएगा सही सूचना जो देने वाला है उसको। तो ये अच्छे प्रयास हैं गवर्नमेंट के। इसमें दूध, दूध से बने हुए कई सारे प्रोडक्ट, तेल, घी, अन्य उत्पादों के लिए इसमें सारे के सारे उत्पाद शामिल किए गए हैं। तो इनको लेकर के यदि कोई मिलावट करता है, कोई ज़्यादा मुनाफाखोरी कमाने की कोशिश करता है, तो उसको रोकने के लिए Rajasthan गवर्नमेंट ये प्रयास कर रही है कि शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत इनको इनको गिरफ्तार किया जाएगा, इन पर रोक लगाने का प्रयास किया जाएगा। तो ये अभियान आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा सकता है भावी एग्जाम्स के अंदर। दिसंबर में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आरएएस मेंस के जिन्होंने एग्जाम दिए उनका भी इंटरव्यूज़ के लिए यहाँ पे एक न्यूज़ ये आई है। तो दिसंबर में प्रारंभ होंगे आरएएस के साक्षात आरएएस के साक्षात्कार। ये शुभम चौधरी जो सचिव हैं Rajasthan RPSC के, उन्होंने सूचना दी है कि दिसंबर में ये जो इनके इंटरव्यूज़ हैं वो आपके शुरू हो जाएंगे। तो आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। द्वितीय सप्ताह जो है दिसंबर का, उसमें ये स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप अपनी तैयारी पूरी करके रखिएगा इंटरव्यू के लिए। जो भी अभ्यर्थी हैं मेंस के एग्ज़ाम देने के बाद सेलेक्ट हुए हैं इंटरव्यू के लिए, मतलब फाइनल उसके लिए, तो आप अपनी तैयारी अच्छे से रखिएगा। देखते हैं आगे। यहाँ पे बात की जा रही है गूगल के बारे में। तो गूगल, इसको देखते हैं हम एक बार इंपॉर्टेंट नज़र। गूगल बहुत ही बड़ी एक कंपनी दुनिया के अंदर, एक इंटरनेट कंपनी है और एक इसके साथ साथ सर्च इंजन भी है, बहुत बड़ी कंपनी है। अब आप ये देखिए गूगल की इन्होंने कुछ कमाई दिखाई हुई है यहाँ पे। इकसठ प्रतिशत कमाई जो है गूगल कहाँ से करता है, ये सात हज़ार दो सौ चौबीस अरब रुपए। ये जीमेल और मैप, जो मैप सर्विस देखी होगी गूगल की आपने, उससे इतनी परसेंट इतने इनकम ये कमाता है गूगल। इसके अलावा गूगल क्लाउड जो है छः सौ बासठ अरब रुपए वहाँ से कमाता है ये। गूगल एड से कमाता है सोलह सौ बीस अरब रुपए कमाता है। गूगल जो प्ले स्टोर है उससे तेरह सौ पच्चीस अरब रुपए कमाता है ये। यूट्यूब से एक हज़ार एक सौ चार अरब रुपए कमाता है गूगल। तो ये इसके कुछ जो इनकम है ये उन्होंने कुछ यहाँ पे ग्राफ के थ्रू बताया है इसमें ये, तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। सबसे पहले देख लेते हैं कि गूगल की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पता होना चाहिए। इसकी स्थापना जो की थी वो की थी लैरी पेज व सर्गे ब्रिन ने। इंपॉर्टेंट नाम है दोनों को दोनों। अब सबसे बड़ी बात यह है कि गूगल जो कंपनी है इसमें तकरीबन एक लाख कर्मचारी काम करते हैं, उनमें से चालीस प्रतिशत भारतीय या भारतीय मूल के हैं जो कि गूगल में काम करते हैं। बहुत बड़ी बात है इंडिया के लिए कि इतना प्रतिशत होना, चालीस प्रतिशत पूरी दुनिया के अंदर गूगल सबसे बड़ी कंपनी है, तो इंपॉर्टेंट बात है। अब क्या हुआ कि अमेरिका में प्रतिस्पर्धा व उपभोक्ता हितों को नुकसान पहुंचाने के कारण इस पर केस दर्ज कर दिया गया है गूगल पे। वो कैसे किया गया है आप देखिए।
होता क्या है कि इस पर आरोप ये लगाया गया कि फ़ोन निर्माता कंपनी को डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन हेतु पैसा दिया जाता है। मतलब क्या होता है कि आप एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन परचेज करते हैं, वहाँ पे आपको एक डिफ़ॉल्ट सिस्टम मिलता है। जब भी आप परचेज करते हैं नया मोबाइल तो आपको गूगल क्रोम या गूगल वहाँ पे मतलब डिफ़ॉल्ट उसमें होता है, ये ऑटोमेटिकली मतलब उसमें ये इंस्टॉल्ड ही आता है जो भी एंड्रॉयड फ़ोन आप परचेज करते हैं। तो ये इसके लिए गूगल पैसा देता है। It means कि आप जो भी चीज़ें सर्च करोगे डिफ़ॉल्ट में आपको ऑलरेडी मोबाइल के अंदर स्टोर है, तो आप क्यों ज़्यादा दिमाग लगाओगे उसमें, तो आप सीधा सीधा गूगल पे जाके चीज़ों को सर्च करने लग जाओगे, क्योंकि गूगल एक सर्च इंजन भी है। तो डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन हेतु ये पैसा देता है, तो उसको लेकर के ये कॉम्पिटिशन एक तरीके से ख़त्म कर देता है मार्केट में। तो वहाँ पे जो उपभोक्ता है उनके हितों का भी नुकसान होता है, क्योंकि उसके सामने कोई ऑप्शन ही अवेलेबल नहीं होता है कि हम उसको भी सर्च कर लें, उसके ऊपर जाकर भी सर्च कर लें। जैसे कि याहू है, अन्य जो भी सर्च इंजन है उनके लिए कुछ अपॉर्चुनिटी बचती नहीं है। तो इसको लेकर के एक केस दर्ज किया गया अमेरिका के अंदर गूगल के ऊपर। तो देख लेते हैं कुछ और गूगल जो जो सर्च इंजन है, इंपॉर्टेंट सर्च इंजन है, इनके बारे में पता होना चाहिए आपको। जैसे कि गूगल है एक तो search engine, Yahoo, Bing, Baidu, Ask, ये सारे के सारे सर्च इंजन है। यहाँ पे जो बाइडू है ये चाइना का सर्च इंजन है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये सारे के सारे फैक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। गूगल को बड़ी कंपनी है, एक इंटरनेट कंपनी है और इसके साथ साथ ये सर्च इंजन भी है। तो आप नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर हुई थी। देखते हैं आगे। अब बात की जा रही है Rajasthan में विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने की बात चल रही है। तो ये क्यों बात चल रही है कि अभी जो कृषि बिल लेके आए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, तीन बिल जो लेके आई है वो एक्ट मतलब बना दिए गए हैं जो, तो उसके विरोध में ये काम किया जा रहा है विशेष सत्र बुला करके। जैसे कि पंजाब राज्य ने कुछ संशोधन करके बिल अपने यहाँ लागू किए हैं, उसी प्रकार से ये लोग भी Rajasthan में बिलों में एक्ट में संशोधन करके अपने यहाँ पे लागू करेंगे जो केंद्र सरकार ने एक्ट बनाए हैं, तीन एक्ट जो बनाए हैं। तो उसको लेकर के ये सारी की सारी चर्चाएं चल रही हैं स्पेशल सेशन को लेकर के। तो स्पेशल सेशन कैसे बुलाया जाता है, क्यों बुलाया जाता है, कब बुलाया जाता है, ये आप यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके एक मैंने वीडियो बनाई है इसके ऊपर सचिन पायलट को लेकर और जो सीएम गहलोत को लेकर जब तनातनी चल रही थी इन दोनों के बीच में, उस दौरान की मेरी वीडियो है, तो आप देख लीजिएगा विशेष सत्र कैसे बुलाया जाता है, संविधान में इसके लिए क्या उल्लेख है क्या नहीं है। तो मैं यहाँ पर छोटी सी आपको बात बता देता हूँ कि विशेष सत्र किसी विशेष प्रायोजन के लिए बनाया बुलाया जाता है, जबकि सेशन नहीं चल रहा होता है। तो अभी सेशन नहीं चल रहा है तो इसके लिए एक विशेष सत्र बुलाया जा रहा है। इसके लिए मंत्रिपरिषद सलाह देगी राज्यपाल को और राज्यपाल महोदय इसको बुलाएंगे। तो ये सारा का सारा इसमें काम होता है। तो के पंजाब की तर्ज पर Rajasthan में भी ये जो कृषि कानून है उसमें बदलाव को लेकर के ये बुलाया जा रहा है, ये आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। और आप वीडियो देख लीजिएगा, आपको कई सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट वहाँ पर पता लग जाएंगे विशेष सत्र को लेकर के।
ये न्यूज़ है, मैंने आपको कल बहुत ही डिटेल में इसको डिस्कस किया था और थोड़ी सी और देख लेते हैं आज। तो यहाँ पे आया कि नासा का जो स्पेसक्राफ्ट है चट्टान के नमूने लेकर रवाना होगा। तो ये यहाँ पे नमूने इसने ले लिए हैं। तो अब देखते हैं पिक्चर जब भेजेगा ये नासा को तो उसके बाद जो भी रिसर्च में सामने आएगा ये बताएंगे। तो स्पेसक्राफ्ट का नाम याद रखिएगा आप, ओसिरिस रेक्स इसका नाम है, तो इंपॉर्टेंट है, ये नाम जरूर याद रखिएगा। और एस्ट्रॉइड का नाम भी याद रखिएगा, बेनू। तो पूछा जाता है बेनू क्या है, तो ये एस्ट्रॉइड है, मैं आपको कल ही बता चुका था इसके बारे में। अब इस मिशन में, इस मिशन की जो टीम है उसमें जोधपुर के वैज्ञानिक हैं वो भी इस मिशन में शामिल हैं। तो ये आ, कल भी एक न्यूज़ यहाँ पे आई थी, तो ये आपको एक बस जस्ट आइडिया होना चाहिए कि जोधपुर Rajasthan के भी एक व्यक्ति हैं जो कि इस मिशन में, इस मिशन की टीम में शामिल हैं। तो यहाँ पे ये न्यूज़ इसकी कवर की गई है, इंपॉर्टेंट है इसके लिए लेकर ये। अब ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यदि आप पेशेंस रख सकते हैं तो इस न्यूज़ को पूरा देखिएगा। मैंने बहुत ही डिटेल में इसको बताऊंगा आज आपको, सारे के सारे आपके फैक्ट कवर हो जाएंगे, आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी गरीबी को लेकर के, राइट। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं ये अभी नियम बदलने पर कई लोग होंगे गरीबी की परिभाषा से बाहर। मतलब गरीबी की जो पॉवर्टी का जो रूल है, जो परिभाषा है, डेफिनेशन है, उसको चेंज करने की बात सारी की सारी चल रही है। तो ये यहाँ पर बताए जा रहे हैं कि क्या क्या चीज़ें इसमें रही हैं, और उसके अलावा मैं आपको जो अलग से फैक्ट मैं यहाँ पे बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ये केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय जो है इस पर काम कर रहा है, जो मतलब अपना नया एक परिभाषा लेकर के आएगा गरीबी की। तो अब हम देखते हैं इससे संबंधित इंपॉर्टेंट सारे के सारे फैक्ट। तो आप ये देख सकते हैं, ये पॉवर्टी एनालिसिस किया हुआ है। रंगराजन जब आए थे, एक समिति है रंगराजन समिति, तो उन्होंने साढ़े उनतीस परसेंट, साढ़े उनतीस पॉइंट पाँच परसेंट, साढ़े उनतीस परसेंट जो गरीबी बताई है भारत के अंदर, ये एक इन्होंने चीज़ें बताई थी। सुरेश तेंदुलकर ने इक्कीस पॉइंट नौ प्रतिशत गरीबी बताई थी भारत के अंदर, तो ये आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। वर्ल्ड बैंक ने इक्कीस पॉइंट दो प्रतिशत बताई थी, और ये एक और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट थी उसमें बारह पॉइंट चार प्रतिशत बताई थी। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है आपके, रंगराजन समिति और सुरेश तेंदुलकर समिति, जिसने कि उनतीस और साढ़े इक्कीस पॉइंट नौ प्रतिशत गरीबी बताई थी। या फैक्ट जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे गए हैं कई बार। तो अब क्या काम चल रहा है, भारत में गरीबी का पैमाना बदलने के लिए केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय नई परिभाषा दे रही है। क्या दे रहे हैं वो, कि आने वाले समय में गरीबी कमाई से नहीं बल्कि रहन सहन के तरीके से मापी जाएगी। अभी पहले क्या हो रहा था कि गरीबी आप कितना मासिक उपभोग खर्च करते हैं वहां से तय की जाती थी कि आप गरीबी रेखा में हैं या नहीं है। तो अब क्या होगा, आपके रहन सहन के तरीके जैसे कि आवास, शिक्षा, साफ सफाई इत्यादि, ये पैमाने लिए जाएंगे, इनके आधार पर तय किया जाएगा कि आप गरीब हैं या नहीं हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें परिभाषा में बदलने जा रहे हैं ये लोग, तो कई सारे लोग बाहर भी हो जाएंगे गरीबी रेखा से। तो गरीबी रेखा अपने यहाँ बता रहे हैं साढ़े उन्नीस, साढ़े उनतीस पॉइंट, साढ़े उनतीस परसेंट है ये, मतलब तकरीबन तीस प्रतिशत गरीबी भारत के अंदर, तो उसमें काफ़ी कमी होने को, कभी काफ़ी कमी देखी जाएगी। अब क्या कह रहे हैं, गरीबी रेखा तय करने का काम यो, काम योजना आयोग ने उन्नीस सौ बासठ में शुरू किया था, यहाँ से स्टार्ट होता है उन्नीस सौ बासठ से। तो उसमें क्या बताया था कि इसमें बताया था कि बीस रुपये से कम मासिक उपभोग खर्च करने को गरीबी रेखा माना गया, मतलब गरीबी, गरीब आदमी माना गया, बीपीएल आदमी माना गया, जो कि बीस रुपये से कम मासिक उपभोग पर खर्च करता है अपना, उसको गरीब माना गया। ये उन्नीस सौ बासठ में निकल के आई बात सामने। अब और देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट। गरीबी गरीबी को मापन करने के लिए दो तरीके होते हैं यहाँ पे। एक होती है सापेक्ष गरीबी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों को दोनों ध्यान से सुनिएगा। दूसरा होता है निरपेक्ष गरीबी। तो निरपेक्ष गरीबी का संबंध भारत जैसे देश से है, विकासशील और अल्पविकसित देश देशों में जो गरीबी मापी जाती है इसी के तहत मापी जाती है। सापेक्ष गरीबी विकसित देशों में मापी जाती है, यूएसए और वेस्टर्न जो वेस्टर्न यूरोप की जो कंट्री है उनमें सभी उसमें जो गरीबी मापन का तरीका होता है वो होता है सापेक्ष गरीबी। तो इसमें विकसित देशों को लिया जाता है मापदंड, आय की असमानता को लिया जाता है। यहाँ पे क्या होता है, आय की असमानता, यानी कि भारत में जो गरीबी मापी जाएगी वो बेसिक एम्यूनिटीज ही नहीं है लोगों के पास, यानी कि रोटी कपड़ा मकान ये है बेसिक एम्यूनिटीज, वही नहीं है। लेकिन सापेक्ष गरीबी में क्या होगा कि उनके पास बेसिक एम्यूनिटीज तो हैं, लेकिन कंपेयर टू अदर्स उनके पास क्या चीज़ें कम है, मतलब कितनी इनकम कम है उनकी। सपोज कि अमेरिका की जो आ, मतलब जो एक एवरेज इनकम जो आ रही है पर कैपिटा पर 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 यूनिट की, तो वो आ रही है पचास हज़ार। तो दूसरे जो अन्य लोग हैं अमेरिका में रहने वाले, उस पर वो पचास हज़ार से कितनी कम इनकम है, इस चीज़ का मापन होता है वो। तो इसको हम कहते हैं सापेक्ष गरीबी, यानी कि रिलेटिवली कितना गरीब है वहाँ पे इंसान, तो इसको मापा जाता है सापेक्ष गरीबी के तहत। तो इसमें आय एवं जनसंख्या का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। जबकि भारत में क्या होता है कि हमारे पास तो मतलब बुनियादी सुविधाएं नहीं है, रोटी कपड़ा मकान की बात चल रही है, तो यहाँ पे निरपेक्ष गरीबी की बात होती है। गरीबी मापने का पैमाना इसी प्रकार का होता है। यहाँ पे जो मैं रोटी कपड़ा मकान जो लिया जाता है तो बुनियादी सुविधाओं की बात की जाती है, निरपेक्ष गरीबी इसको बोलते हैं हम। तो दो तरीके हो गए, सापेक्ष गरीबी और निरपेक्ष गरीबी। सापेक्ष गरीबी को मापने के दो प्रकार हैं यहाँ पे, इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों याद रखिएगा। पहला है यहाँ पे Lorenz curve. Lorenz curve Max ने दिया था 1905 में, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे बात होती है एक आदर्श रेखा की, ये है आदर्श रेखा। अब इसमें क्या होता है आदर्श रेखा में कि यदि आदर्श रेखा से ये जो पार्ट है जितना दूर होगा आय की असमानता उतनी कम होगी, और जितना ये पास होगा इस वाली लाइन से, इस लाइन के रेफरेंस में ये जितना पास होगा आय की असमानता उतनी कम होगी, और जितना दूर होगा आय की असमानता उतनी ही ज़्यादा होगी लॉरेंज कर्व के अनुसार। लॉरेंज कर्व एक दिशात्मक प्रयास है, यानी कि ये दिशा बताता है कि गरीबी किस किस दिशा में है, कम है ज़्यादा है, असमानता जो है, राइट। तो आप यहाँ से समझ सकते हैं ये जो इन्होंने बनाया है यहाँ पे, तो यहाँ पे ये सब ये दूर ये चला गया है, इसका मतलब आय की असमानता आय की असमानता ज़्यादा है। अगर ये लाइन यहाँ पे होती तो इसका मतलब आय की असमानता कम है इसके मुकाबले। तो ये आपको एक इसका बेसिक आइडिया होना चाहिए। अब देखते हैं एक और इसका जो प्रकार है वो है दूसरा गिनी गुणांक। गिनी गुणांक 1913 में गिनी ने दिया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये कि गिनी ने गिनी गुणांक दिया था 1913 में। अब ये क्या करता है, आय की असमानता मापने हेतु गणितीय रूप विकसित किया है ये गिनी गुणांक गिनी ने। तो गणितीय रूप है ये आय की असमानता को मापने का, क्या है, गिनी गुणांक। अब इसमें कैसे होता है, गिनी गुणांक एक मात्रात्मक विधि है, ये भी याद रखिएगा आप। और जो मैंने अभी आपको बताया था वो एक दिशात्मक प्रयास था। तो मात्रात्मक और दिशात्मक प्रयास दोनों अलग अलग है ये।
इसकी जो रेंज होती है वो जीरो से एक के बीच में होती है। जीरो का मतलब क्या होता है, यदि जीरो है आपका आंसर तो पूर्णतः समान है आपकी इनकम, और यदि एक है तो पूर्णतः असमान है। पूर्णतः समान का मतलब तो हो जाता है कि यूटोपिया यानी रामराज वाली स्थिति हो जाती है। तो गिनी गुणांक कैसे निकालते हैं हम, ये देखिए, ये जो लाइन है यहाँ से और ये जो एरिया है, ये वाला एरिया, ये हमने ले लिया ए, ये इसको उसने ए बोल दिया, it means इस प्रकार से ये ए लिया हमने। और फिर ये जो पूरा एरिया है, कौन सा वाला, ये वाला एरिया, ये ये ए प्लस बी इसने यहाँ पे लिया है। तो ये एरिया जब हम इसको निकालते हैं, इसे डिवाइड करते हैं ए को, तो ये जो अपना जो भी आंसर आएगा वो इस रेंज में होगा जीरो से एक के बीच में, राइट। तो जीरो से एक के बीच में जो भी अब इसकी स्थिति होगी उसी के अनुसार इसको रेट किया जाएगा। तो ये एक इसकी मात्रात्मक विधि है गिनी गुणांक की। गिनी गुणांक मतलब गरीबी की एक मात्रात्मक विधि है। तो इस इस चार्ट के जरिए ये बताया गया है इसमें यहाँ पे, तो आपको इससे आइडिया लग जाएगा किस प्रकार से गिनी गुणांक गिनी गुणांक और लॉरेंज कर्व काम करते हैं, किसने दिए हैं, कब दिए हैं, और कौन सा गणितीय है, कौन सा दिशात्मक प्रयास है, कौन सा मात्रात्मक प्रयास है। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। देखते हैं आगे कुछ और चीज़ें अब हम। तो भारत में गरीबी मापन की जो इकाई है, याद रखिएगा, परिवार को माना गया है। भारत में गरीबी मापन की जो इकाई है, यूनिट है, वो परिवार है, जबकि यूएसए बात करें तो एक व्यक्ति होता है वहाँ पे, राइट। परिवार में कितने सदस्य माने गए हैं भारत में? पांच सदस्य माने गए हैं। एक यूनिट का मतलब पांच सदस्य। आपने सुना होगा राशन कार्ड जब आप कुछ लेने जाते हो राशन दुकान से, तो आपको उसी प्रकार से मिलता है, एक यूनिट मतलब पांच लोग होते हैं उसमें मैक्सिमम, राइट। अब इसमें क्या है कि भारत में इससे संबंधित यानी गरीबी मापन से संबंधित जो भी कुछ इंपॉर्टेंट समितियां आई हैं उनको हम एक बार देख लेते हैं, आप इनको याद रखिएगा। तो भारत में रथ व दांडेकर समिति आती है उन्नीस सौ इकहत्तर में, जिसने कैलोरी सूत्र दिया। कैलोरी सूत्र क्या है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि चौबीस सौ कैलोरी चाहिए गांव में रहने वालों के लिए और शहरी क्षेत्रों वालों को चाहिए इक्कीस सौ कैलोरी, इतनी चाहिए। यदि इनसे दोनों में कम है तो वो बीपीएल कहलाएगा। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में एक समिति आई, उसने भी आ, कैलोरी फॉर्म जो सूत्र दिया वो सेम समिति थी अलग समिति। तो अलग समिति है, अलग समिति ने एक फॉर्मूला दिया नाइनटीन नाइनटीन सेवेंटी नाइन में, वो भी कैलोरी कैलोरी जो सूत्र है इसको इसने भी मान्य किया अलग समिति ने। इंपॉर्टेंट है नाइनटीन सेवेंटी वन और नाइनटीन सेवेंटी नाइन। फिर आती है लकड़ावाला समिति उन्नीस सौ तिरानवे में, इंपॉर्टेंट है, इसने भी गरीबी को लेकर के अपने कुछ सुझाव दिए हैं। इसके बाद आती है तेंदुलकर समिति दो हज़ार नौ में। इसके बाद आती है रंगराजन समिति दो हज़ार बारह में, तो अभी तक काम कर रही है, इसने अपनी रिपोर्ट भी दी है जिसमें कि इसने बताया है। तो तेंदुलकर समिति ने मासिक उपभोग खर्च हेतु गरीबी मापन हेतु सूत्र दिया था। इसने क्या किया था कि जो रथवा दांडेकर ने कैलोरी उपभोग वाला जो सूत्र दिया था उसको खारिज कर दिया तेंदुलकर समिति ने, और मासिक उपभोग खर्च वाला अपना नया सूत्र दे दिया था गरीबी मापन के लिए। तो इंपॉर्टेंट है तेंदुलकर समिति और रंगराजन समिति। अब रंगराजन समिति ने अपनी दो हज़ार चौदह में एक रिपोर्ट दी, उसमें क्या कहा इन्होंने कि प्रति व्यक्ति खर्च जो होगा शहरों में वो तो होगा चौदह सौ सात रुपये और ग्रामीण में क्षेत्र में होगा नौ सौ बहत्तर रुपये। तो यदि इससे कम है तो वो लोग बीपीएल कहलाएंगे। तो ये रंगराजन समिति ने दो हज़ार चौदह में अपनी रिपोर्ट जब प्रस्तुत की तो ये बताया कि इतना आपको खर्च होना चाहिए, अन्यथा आप बीपीएल कहलाएंगे।
देखते हैं कुछ और चीज़ें। अब इसमें जो गरीबी होने के कारण क्या हैं, तो ये आप कभी भी मेंस का जब भी एग्जाम आप लिखते हो तो वहाँ पे ये पॉइंट आप याद रखिएगा, बता देता हूँ एक बार मैं, एक सरसरी नज़र डाल देता हूँ उस पर। तो सबसे पहला है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, यानी कि जनसंख्या विस्फोट। दूसरा है लो एग्रीकल्चरल इनकम प्रोडक्टिविटी, यानी कि बहुत सारे लोग एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर सेक्टर में लगे रहते हैं लेकिन उतनी ज़्यादा उत्पादन नहीं होता है, तो ये भी एक कारण है गरीबी गरीब होने का। फिर है यहाँ पे इनएफिशिएंट रिसोर्स यूटिलाइजेशन, यानी जो अपने संसाधन है उनका सही तरीके से उपयोग नहीं हो पा रहा है। Low rate of economic development, यानी कि जो आर्थिक विकास है उसकी रेट कम है भारत के अंदर, ये भी इसका कारण है गरीबी का। प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं चीज़ों को लेकर के। बेरोजगारी बहुत ज़्यादा, यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट, आपको पता है अभी तो 45 साल पुरा, मतलब 45 साल से भी ज़्यादा बुरी स्थिति है हमारी भारत के अंदर बेरोजगारी को लेकर के, मतलब पैंतीस पैंतालीस साल पहले भी ऐसी स्थिति नहीं थी। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। Lack of capital and entrepreneurship, यानी कि उद्यमिता और पूंजी को लेकर के जो दिक्कत है उसके कारण भी गरीबी ज़्यादा है हमारे यहाँ पे। मतलब लोगों के अंदर साहस नहीं है कि हम कोई नया काम कर सकें, कुछ उद्यमिता कर सकें, व्यवसाय कर सकें, पूंजी की समस्या रहती है भारत के अंदर। सामाजिक कारण होते हैं कई सारे कि ये नहीं करना वो नहीं करना, कई सारे होते हैं मतलब जो समाज के अंदर। इसके अलावा कॉलोनियल एक्सप्लॉइटेशन भी है यहाँ पे। तो ये कई सारे रीजंस हैं जिसके कारण गरीबी होती रहती है और ये कुचक्र चलता रहता है। अब आप ये देख सकते हैं जब इस प्रकार से गरीबी चलती है तो ये पॉवर्टी ट्रैप इसको हम बोलते हैं। तो क्या काम होता है इसमें, देखिए आप, आपकी इनकम कम है, लो इनकम है, तो आपका लो लेवल ऑफ एजुकेशन और हेल्थ होगा। यदि आपका low level of education of health होगा तो क्या होगा, low level of human capital. Human capital कैसे बनती है समझिए आप। ह्यूमन कैपिटल का मतलब है कि कोई इंसान है, ये इंसान है, यदि आप इसे अच्छी शिक्षा दे दो, अच्छा स्वास्थ्य दे दो, तो ये क्या बन जाएगा, एक ह्यूमन कैपिटल, यानी कि मानव पूंजी। मानव पूंजी वो पूंजी होगी जो कि उत्पादन करेगी। यदि कोई इंसान मानव पूंजी बन गया तो वो उत्पादन करेगा। यूएसए के जितने भी लोग हैं वो सब के सब मानव पूंजी बन जाते हैं, उत्पादन करते हैं बेहतरीन तरीके से, इसीलिए उनकी इकोनॉमी दुनिया की टॉप इकोनॉमी है। तो यदि आपके पास इनकम ही नहीं होगी तो आप कहाँ से देंगे अच्छी एजुकेशन, अच्छा हेल्थ केयर, तो आपके पास ह्यूमन कैपिटल भी लो होगी, और ह्यूमन कैपिटल लो होगी तो प्रोडक्टिविटी आपकी कम हो जाएगी, तो अल्टीमेटली आप लो इनकम होगी आपकी, राइट। प्रोडक्टिविटी कम होगी तो लो इनकम होगी, ये हो गया पॉवर्टी ट्रैप। यहाँ पे देखिए कम सेविंग होगी, इससे कम सेविंग होगी तो आप इन्वेस्टमेंट भी नहीं कर पाएंगे, भाई आपके पास पैसे ही नहीं है जब, तो आप क्या खरीद पाएंगे, आप ना बाइक, ना आप कोई मकान खरीद सकते हैं, ना कोई आप ज्वेलरी खरीद सकते हैं, मतलब कुछ भी आप ऐसा नहीं खरीद सकते हैं। उससे क्या होगा, लो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। लो इकोनॉमिक ग्रोथ कहाँ ले जाएगी, लो इनकम को ले जाएगी। तो दोनों ही चीज़ें ग्रोथ और डेवलपमेंट यहाँ पे बताए गए इन्होंने। तो ये पूरा का पूरा जो कुचक्र है, ये पॉवर्टी ट्रैप में आपको यहाँ पे फंस, इंसान जो है वो पॉवर्टी ट्रैप में यहाँ पे फंस जाता है। तो ये, ये चीज़ें इसमें चलती हैं पॉवर्टी को लेकर के। अब देख लेते हैं कुछ और चीज़ें। तो पॉवर्टी को यानी गरीबी को कम लेकर, कम करने के लिए कुछ प्रोग्राम चलाए हैं इंडिया में, तो उस पर भी हम नज़र डाल देते हैं एक, ये भी इंपॉर्टेंट है जानना आपके लिए। तो पहला यहाँ पे I R D P, integrated rural development programme.
78 79 में इसे इंट्रोड्यूस किया था। उसके अलावा है फिर जवाहर रोजगार योजना या जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, यहाँ पे फिर एक और रूरल हाउसिंग इंदिरा आवास योजना, ये भी गरीबी को कम करने के लिए है। फूड फॉर वर्क प्रोग्राम चालू किया गया था। National old age pension scheme है, अन्नपूर्णा स्कीम है यहाँ पे। ये सभी की सभी गरीबी को कम करने के लिए स्टार्ट की गई हैं योजनाएं, इंपॉर्टेंट हैं, आप देख लीजिएगा क्योंकि अभी मैं इतना डिटेल नहीं बता पाऊंगा, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। सम, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना है यहाँ पे। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act है 2005 का, मनरेगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है गरीबी कम करने के लिए। नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन आजीविका 2011 है। नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन है यहाँ पे। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है गरीबी कम करने के लिए। प्रधानमंत्री जन धन योजना भी है गरीबी कम करने के लिए। आपको पता होगा बैंक खाते इसके अंदर खोले गए, 1.5 करोड़ बैंक अकाउंट खोले गए हैं जीरो जीरो बैलेंस पे, राइट। अब अब देखते हैं कि सारे प्रयास चल क्यों रहे हैं भारत में, गरीबी रेखा की परिभाषा हम बदलने जा रहे हैं, उसमें हम क्या क्या चेंजेस करेंगे। तो सारे के सारे प्रयास चल रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को ध्यान रखते हुए। मैंने बताया है आपको सत्रह गोल्स हैं ये, इनके सब गोल्स हैं 169। तो पहला ही गोल्स है इसमें नो पॉवर्टी, यानी कि गरीबी नहीं होनी चाहिए, जो कि रंगराजन समिति ने कितनी बताई है हमारे यहाँ पे, साढ़े उनतीस प्रतिशत। तो अब ये परिभाषा में बदल करके उस गरीबी को नीचे लेकर के जाएंगे ताकि इस गोल्स को ये ये जो गोल रखे गए हैं 2015 से 30 के लिए इनको प्राप्त कर सकें। पहला गोल है नो पॉवर्टी, यानी कि नो गरीबी। तो आप याद रखिएगा कि गरीबी को लेकर के पहला गोल है एसडीजी गोल में कि पॉवर्टी नहीं होनी चाहिए। बढ़ते हैं आगे हम अब। ये न्यूज़ चल रही है नाइजीरिया में व्यापक विरोध प्रदर्शन चल रहा है यहाँ पे, तो जेलों पर हमले और ये सारी की सारी यहाँ पे न्यूज़ कवर की गई है। तो राजधानी देख लेते हैं, अबूजा है नाइजीरिया की और पश्चिमी अफ्रीका का देश है। नाइजीरिया से भारत में पढ़ने के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, ये आपको एक आइडिया होना चाहिए। तो इसकी लोकेशन देख लेते हैं नाइजीरिया की, ये देख सकते हैं आप, इंडिया है यहाँ पे। यहाँ आते हैं हम नाइजीरिया, वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है नाइजीरिया। यहाँ पे गल्फ ऑफ गिनिया है, यानी गिनी की खाड़ी है यहाँ पे, इसके बारे में पता होना चाहिए। नॉर्थ अटलांटिक ओशन हो गया, साउथ अटलांटिक ओशन हो गया यहाँ पे, राइट। तो नाइजीरिया जो है सी से कनेक्टेड एरिया है, तो आप समझ सकते हैं ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन, ये साउथ, यहाँ पे इंडियन ओशन आया था इंडिया के नीचे साउथ में, अंडमान सी इंडिया के वेस्ट में यानी कि महाराष्ट्र वाली साइड में, बे ऑफ बंगाल कलकत्ता वाली साइड में। तो ये थोड़ा सा आप आइडिया रखिएगा, इस मैप को थ्रू आपको चीज़ें समझ में भी आएंगी और आपको लोकेशन भी याद रहेंगी। पेज यहाँ पे बात की जा रही है वायु प्रदूषण को लेकर के। वायु प्रदूषण को लेकर के अभी एक रिपोर्ट जारी की गई है, तो वो देख लेते हैं क्या है। तो ये रिपोर्ट है, याद रखिएगा, स्टेट ऑफ ग्लोबल एयर 2020 रिपोर्ट, ये पब्लिश की है अमेरिका के हेल्थ इफेक्ट इंस्टीट्यूट ने। तो यहाँ पे क्या बताया इन्होंने, भारत में वायु प्रदूषण से पिछले साल यानी कि एक साल में 1.16 लाख से अधिक नवजातों की मौत हुई है। किसके कारण? केवल महज वायु प्रदूषण के कारण, जिसे कि हम रोक भी सकते हैं। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो मौतों का कारण बताया गया है वो बताया गया है पी एम टू पॉइंट फाइव को। पी एम टू पॉइंट फाइव एक पॉल्यूशन क्रिएट करने वाला घटक है इसमें। इसके अलावा अन्य जो मौतें हुई हैं वो हुई हैं कोयले से, लकड़ी, गोबर से बने ठोस ईंधन के कारण हुई हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा, पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर, एनवायरनमेंट से संबंधित न्यूज़ है यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन जाती है ये। तो भारत सरकार ने 2015 में एक एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड इंडेक्स जारी किया था, एक स्टार्ट किया था 2015 में। तो आप ये इनकी रेंज जरूर याद रखिएगा, पूछी जा सकती है एग्जाम के अंदर। जीरो से यदि 50 है ये तो ये कैटेगरी गुड मानी जाती है। इक्यावन से 100 के बीच में यदि है ए क्यू आई तो सेटिस्फैक्ट्री मानी जाती है। 101 से 200 के बीच में है तो मॉडरेट मानी जाती है। 201 से 300 के बीच में है तो पुअर मानी जाएगी ये कैटेगरी। 301 से 400 के बीच में है तो वेरी पुअर मानी जाएगी। 401 से 500 के बीच में है तो सीवियर मानी जाएगी। दिल्ली के अंदर भी यहाँ पे हम पहुँच गए थे, कई मतलब दिल्ली के अंदर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन रहता है, तो ये वाली स्थिति पहुँच गई थी वेरी पुअर और सीवियर वाली। तो आप याद रखिएगा। और मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कमेंट करके कि इस एयर क्वालिटी इंडेक्स को मापने के लिए कितने पैरामीटर्स को लिया जाता है, उन सभी के सभी पैरामीटर्स का नाम मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आप, राइट। तो आप यहाँ इसको थोड़ा सा आप याद रखिएगा, जीरो से पचास ये सारी की सारी रेंज, और इसको आप एक शॉर्ट ट्रिक बना लीजिएगा। जीएसएम एक यहाँ से हो जाएगा जीएसएम, जीएसएम आपने सुना होगा, जीएसएम सिम का नाम पहले जो आती थी, तो उससे शॉर्ट ट्रिक बना के जीएसएम गुड सेटिस्फैक्ट्री मॉडरेट, उसके बाद पुअर वेरी पुअर सीवियर, ये कैटेगरी जरूर याद रखिएगा, पूछा सकता है आपसे एग्जाम के अंदर। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, लेकिन डिटेल बताने, बताना भी थोड़ा सा जरूरी है ताकि आपको एक पूरा का पूरा होलिस्टिक एक आइडिया लग सके। तो आप अगर वीडियो अच्छा लगा है तो जरा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और आप यदि कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद।